पाकिस्तान की एर बेस में आतंकी हमला हुआ है बड़ी खबर इस वक्त मिल रही है मियावाली एर बेस में घुसे कई आतंकी तहरीके जिहाद ने हमले की जिम्मेदारी ली है मियावाली एर बेस को भारी नुकसान पहुचा है बड़ी खबर इस वक्त मिल रही है आतंक्यों के घुसे होने की खबर सामने आ रही है तहरीके जिहाद ने हमले की जिम्मेदारी ली है फुटेज आपके सामने हमने रखी है लेकिन आप देख सकते हैं अंधेरा होने की वज़े से बहुत कुछ साफ नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन हमले की जो तस्वीर है वो आप देख सकते हैं मियावाली एर बेस में कई आतंकी घुसे तहरीके जिहाब की तरफ से हमले की जिम्मेदारी ली गई है इस मामले में अभी और अपडेट आएगा लेकिन जो बड़ी खबर है मियावाली एर बेस को भारी नुकसान पहुचा है तो पाकिस्तान की एर बेस में आतंकी खमला देखने को मिला है एक्सलूजिव तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं मियावाली एर बेस की ए तस्वीरे हैं जहां पर कुछ आतंकी खुस गए और आप देखिए कितना नुकसान वहाँ पर इस एर बेस को पहुंचाया गया तहरीके जिहात ने हमले की जिम्मेदारी उठाई है और कहा है कि हमला हमी ने किया है मियावाली एर बेस में इस हमले को अंजाम दिया गया कई यातंकी खुसे उसके बाद आप देखिए तस्वीरे हम आप दिखा रहे हैं किस तरीके से एर बेस पर यहाँ पर हमला किया गया देखे काले धुए का गुबार आसमार में आप साफ तोर पर देख सकते हैं हाला कि अंधीरा था लेकिन उसके बावजूत आप देखिए तस्वीरे तहरी के जिहाद ने हमले की जिम्मेदारी ली है अपडेट हम आपको लगातार इस हमले को लेकर दे रही है तहरीके जिहाद ने फिलहाल इस हमले की जिम्मेदारी ली है उप्रेशन लगातार जारी है मियावाली एरबेस को भारी नुकसान यहाँ पर पहुचाए इस पूरे मामले पर और जादा अपडेट लेंगे अभिशेक उपादय हमारे समवादा ता हमारे साथ चुड़े अभिशेक क्या कुछ और अपडेट इस पूरे मामले को लेकर बड़ा आतंकी हमला हुआ है नियावाली एरबेस पर पंजाब परांद में यह एरबेस है मौत महतपूर एरबेस है पाकिस्तान का और जिस तरह से यह आतंकी हमला हुआ है वो ऐसा लग रहा है कि पूरी वेल फ्लानिंग थी और लंबे समय से इस जगह के निगरानी की जारी थी जो कि हैवली गार्डड इलाका है उनका एरबेस है और यहां पर चाइनीज एसेट भी यहां पर रहती है यहां पर चाइनीज एफसिक्स इसके पहले यहां पर एक टमी जलाने के लिए चाइनीज जो एसेट्स हैं उसको जलाने के लिए भी यहां पर साफी जो विरोधी हैं वो यहां पर आगे थे पहले सी दिशाने पर है इसकी यहां पर सुरक्षा बहुत जादा रहती है और उसके बाद इस तरह का हमला हो जाना यह बताता है कि पूरी तैयारी के साथ में आतंकी आये थे और अभी भी वहां पर जो जानकारी मिल रही है उसके चल रहा है कितने देर पहले यह घटना हुई और ऑपरेशन कहां तक पहुचा है कितना बड़ा यह नुकसान है और कोई भी जानकारी आपके पास हो तो देखे अभी तक तो जानकारी यही है कि यह ओनकोई अटैक है और सबसे जो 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 चिंता जनक बात है वो है सोसाइड बॉमबर की सोसाइड बॉमबर इसमें इन्वाल्व हैं और उस इस्टित में आप्शन से बहुत जी चीमित हो जाते हैं सुरक्षा बलों के पास में जो अर्गेटेड लोकेशन पर वो बाकैदा आटैक हो रहे हैं जहां पर जहां पर जो सुरक्षा बलों के अल्रेडी जमावडा है वो लोकेशन सो इन्टिफाई कर रक ती और वहां पर इससे साइड बांबिंग हो रही है और इस्टित ही यह जो आगस पास लोग है कि कि पोड पाकिस्तान से जुड़ चुके हैं सीधे उनी के पास चलेंगे और जानेंगे कि यह कितना बड़ा नुकसान है क्या कुछ अभी ऑपरेशन बहाँ पर चल रहा है और कितना बड़ा नुकसान पहुंचा है मियाँ वाली एरबेस्ट को बिल्कुर रपोर्ट के मताबिक यह रात गए इन्हों ने यह और भी गृश्ट की वाली के अ निसके रगूशने की आहेंगे सीधे ऑउर उन्होंने का है कि हमारे जो देशचत जड़ जो टर्रिस्ट हैं वो जदीद तरीन असला जो है वो लेकर वो पेस में पहुंचे हैं और अभी तक उन्हों जो लोकल जो रेजिजेंस उनकी तरफ से यह रेपोर्ट सामने आ रही है कि वहां पर अभी तक गोलियों की जो हमलात वो मुझी सामने हैं कि बिल्कुल सेयद आपके पास वापस आएंगे डेफेंस एक्सपर्ट करनल दानवीर हमारे साथ चुड़े करनल दानवीर हम देख रहे है किस तरीके से पाकिस्तान और लिडी महंगाई की मार्श हेल राए उसके बाद यतना बड़ा हमला प्रास भी पैनात हैं और यहां पर यह हमला एक अलगी डायमेंशन इस पूरे जंग की तरफ ले जाता है जब मैं जंग की बात कर रहा हूं तो तहरीके चालिबान पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान जो पाकिस्तान जो पर यह जंग मुतलत करी है उसके विशे में बात कर रहा लेकिन कितना नुक्सान हुआ है, मैं भी खबरें दर उदर देख रहा था, लेकिन अभी तक क्यों नुक्सान का ने पता लगा है, लेकिन एहम बात यह है, यहाँ पर पाकिस्तान के जदीद करीन पाइटर एरकराफत मौजूद है, और अगर उनको नुक्सान होता है, तो पा पकिस्तान के लिए बहुत बड़ा धच्का है और इसमें एक बात और यद रहे की नियाग वाली ये से थी पाकिस्तान के एरफोर्स के टैयारे तहरी के तालिबान पाकिस्तान के ठ Mainly करते रहे हैं और पिछले साल भी इन्होंने अफगानिस्तान के अपर जाकर और कुछ तैरीके तालिबान पाकिस्तान के बेसिस के उपर हमला भी किया था अब बहुत सारे अपडेट आने बाखी है लेकिन जो प्रत्म जानकारी आ रही है कि आत्म घाती जो हमला पर है सुसाइट बॉम्बर्स जो है वो घुसे यहां पर तो सुरक्षा के लिहाद से भी यह बड़ी चू कह सकते हैं बहुत बड़ी चीज है और इसमें कोई दोर आए नहीं कि यह बहुत ही बड़ा हमला है और यह कहीं नहीं बगया ती अंदर के आदमियों की मिली जली साथगात के इतना बड़ा हमला नामुम्किन है आपको याद रहे कि कराची के नेवल बेश के उबर भी एक बार हमला कुछ साल पहले और कुछ के अंदर भी पाकिस्तान के ही नौसैनिक का हाथ बताया गया और मेरे को कोई संदे नहीं है कि यह मिया वाली के उपर जो हमला हुआ है इसमें पाकिस्तान के ही सैनिकों की कहीं ना कहीं पिली बगत होगी क्योंकि यह पाकिस्तान की फौज का पाकि अफगानिस्तानी पौज के लिए भी खड़ी होती है और इसको हमें अफगानिस्तान के शर्णार्थियों को निकाले जाने की कारवाई के साथ भी जोड़ कर देखना और समझना चाहिए जी सर इसके साथ ही जिस सरीके की तस्विरे हम देख पा रहे हैं क्योंकि बहुत अंधेरा है लेकिन हमला जो दिखाई दे रहा है वो बड़ा यहां पर दिखाई भी दे रहा है और इसके साथ जो जानकारी हाल फिलाल आरी है वो भी समझ आ रहे हैं आप हमारे साथ बने रहे आगे भी आपसे बात्शूीत करेंगे देखें तहरीके जिहाद ने हमले की जिम्मेदारी अब तक ली है और ये नुकसान कितना बड़ा है अब देट अभी आना बाकी है लेकिन बैकड्राउंड की आवाजर सुनिये तो लगतार आपको बड़ी खबर दे रहे हैं मियावाली अर्बेस में आतंकी घुसे हैं और ये तहरीके जिहाद ने बड़ी जिम्मेदारी इसकी ली है लगतार मेरे सहयोगी सहयग बने हुए है पाकिस्तान से सहयग क्योंकि आतंकवाद की बात होती है और आतंकवाद को किस तरीके से पाकिस्तान सपोर्ट करता है ये हम सब ने देखा है लेकिन जो अब तक जानकारी आ रही है जो घटना हुई है क्या उससे रिलेटेड कोई और अब तक आपके सामने है, कुछ भी ऐसी जानकारी जो आप दर्शकों को बताना चाहें। जानना वो जो है, वो आसान हो गया कि actually में हुआ क्या है। और साथी साथ अगर बात करें, पाकिस्तान में तो PTP का जो पाकिस्तान में जो अटैक्स हैं वो बहुत जाद है। तहरीके जिहाद पाकिस्तान के अटैक्स बहुत कम है। तो उस सवाले से अगर देखा जाए तो PTP के इलावा अगर तहरीके जहाद अगर मैं कहूं तो उनका अटैक करना वो बिलकुल गैर मोमूली है। जी और सेद कितने आतंकी घुजे थे, कोई भी जानकारी इस तरीके के मिल रही हो, कि ये कितनी संख्या थी, ऑप्रेशन किस तरीके का वहां पर चल रहा है, सुरक्षा के लिहाद से वहां पर क्या किया जा रहा है। देखे दी सुरक्षा के लिहाद से जाहर है क्योंकि जब पहरीक जिहाद पाचेसा ने इसकी जिम्मेदारी कबूल गी क्योंकि जब ऑफिशली इसकी कुछ स्टेटमेंट सामने नहीं आई तो उनकी जो जो उन्होंने जो जिम्मेदारी कबूल गी उसमें हम ये देख सके हैं उन्होंने ये कहा कि हमारे जो देश्यते हैं वो जढीत तरीन असले से लेस होकर वहाँ पर पोँचे हैं और उन्होंने जो स्टेटमेंट उन्होन जारी कि उसके मताबक उन्होंने चेक पोसे इरियास हैं वहां पर कब्सक्टा किया तो ये लॉंग ओप्रेशन लग रहा है क्योंकि रात जैसे ये मामला चल रहा है और अभी तक ये इसकी रिपोर्ट आ रही है तो ये लग ज़रूर ऐसा रहा है कि ये और कुछ देट चलेगा और जैसे इसकी ओफिशनर रिपोर्ट सामने आती है तो वो हम तर्शिकों को है तस्वीरे लगातार दिखा रहे हैं रात के अंदेरे की तस्वीरे हैं लेकिन देखे बैक्ग्राउंड की जो आवासे हैं वो आप सुन सकते हैं वहाँ पर सुसाइड बॉम्बर्स घुसे और बड़ा नुकसान पहुचाने की कोशिश की गई है इसकी जिम्मेदारी ली लेकिन अभी भी बहुत सारे अपडेट आने बागी हैं एक एक अपडेट आप तक पहुचाएंगे हम क्योंकि ये कितने आतंकी थे किस मकसद से यहां गुसा गया और किस तरीके से ये पूरा हमला हुआ है ये तमाम चीज़े आपके सामने हम धीरे धीरे रख रहे हैं फिल बहुत बड़ा आतंकी हमला कह सकते हैं मियावाली एर बेस में आतंकी घुसे और तहरीके जिहाद ने जिम्मेदारी ली हैं अभिशेक लगातार हमारे साथ बने हुए हैं अभिशेक उपाध्याएं क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं कि किस तरीके से आतंकवार को लेकर प अभिशेक की मार पाकिस्तान को भी जहनना पड़ रहा है और अब देखिए वहाँ पर किस तरीके से पूरा ये ओपरेशन चल रहा है उसकी तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं क्योंकि ये बड़ा आतंकी हमला है मियाँ वाली एर बेस जो की पाकिस्तान की जितने भी वहाँ पर हत्यार है जिस तरीके से वहाँ पर सुरक्षा रह दी है बावजूद उसके सोसाइट बॉमबर्स वहाँ पर घुसे और इतना बड़ा आतंकी हमला हो गया उसके बाद जो एक्स्क्लूसे पस्विरे ताज़ा तस्विरे है वहाँ की वो आपके सामने हम रख रहे हैं कि इस वक्त बहाँ पर क्या कुछ चल रहा है सुबह की तस्वीर आप देख रहे हैं सूरज बिलकुल चमक रहा है और इस वक्त वहाँ पर ओपरेशन भी चलाया जा रहा है कि किस तरीके से कितने आतंकी घुसे कहां से घुसे किस तरीके से सुरक्षा में चूक हुए क्या कोई अंदर का ही व्यक्ति मदद कर रहा था ये त सुरक्षा पर भी बड़ा सवाल खड़ा होता है लगतार हम तस्वीरे दिखा रहे हैं और तमाम हमारे सहयोगी भी जुड़े हुए हैं सैयद जलाल के पास चलेंगे पाकिस्तान से हमारे साथ चुड़े हैं सैयद हम तस्वीरे देख रहे हैं मियावाली एरबेस की ताजा तस्वीरे हैं जहाँ पर हेलिकॉप्टर से सर्च ऑपरेशन वहाँ पर लगाता चलाया जा रहा है कितना एहम यह मियावाली एर्बेस माना जाता है जी बिलकुल यह बहुत एहम मियावाली का एर्बेस है क्योंकि जितने भी एर्बेसिस हैं पाकिस्दान एर्फोर्स के वो सारे ही आमियत के हमिल है लेकिन साथ साथ मैं एवीबी के दश्पो को जो है वो एक्स्क्लूसिव फ़र्ब यह देना चाता हूँ कि आईएस पियर की तरफ से प्रेस रिजिस जारी कर दी गिया है जिसमें उन्होंने बताया कि तीन जो टेररिस्ट हैं उनको उन्होंने जो है वो मार गिराया और तीन जो है उनको आईसोलेट कर दिया गया और तीन जहाज कहा जा रहा है कि जो ग्राउंड पे मौझू थे यह आईएस पियर की जानेप से जो स्टेटमेट जारी किया गया जिसमें यही बताया गया कि जो अर्ली हार्ड जो आज की जो आइसोलेट जो वो कर दिया गया आईसोलेट गया ठीके से आपके पास आएंगे आतंकी हमले पर पाकिस्तानी सेना का बयान सामने आ चुका है तीन आतंकी मारे गए पाकिस्तान सेना की तरफ से ये बाते कही गई और देखी आप धीरे धीरे जो जानकारी है वो सामने आने लगी है आतंकी हमला नाकाम हुआ है पाकिस्तान सेना की तरफ से ये बयान दिया गया है कि आतंकी हमले को हमने नाकाम किया अंतिम दौर में इस व हमले को हमने नाकाम किया तीन आतंकियों को हमने धेर कर दिया है सर्च ऑपरेशन अपने अंतिम मुकाम पर चल रहा है यह तमाम जो चीज़े यह जो बयान सामने आया है वो पाकिस्तानी सेना की तरफ से बयान दिया गया है आतंकी हमले को हमने नाकाम किया पाकिस्तान की सेना ये दावा कर रही है कि अंतिम दौर में ओप्रेशन है मिया बाली एर बेस जो कि कई चीजों के हिसाब से भी अगर देखे तो बहुत महत्वपूर्ण है पाकिस्तान के लिए और वहाँ पर ये आतंकी हमला हुआ है बताय जा रहा है कि आत्म घाती हमलावर घुसे और आतंकी ह हमला किया गया तहरी के जिहाद की तरफ से इसकी जिम्मेदारी ली गई लेकिन अब जो बड़ी खबर है बड़ा बयान है वो ये है पाकिस्तानी सेना की तरफ से कि तीन आतंकी को मार दिया गया है ऑपरेशन अपने अंतिन दौर में है सेयद लगातार हमारे साथ बने से अफिचली इस चीरती बड़ारी जारी कीजे तो हम देख रहे हैं कि वह उन्हों ञींदे ज्तर आ बता रही थी के उन्हों ने यहीं बना पताएंगे मजीद तो अभी इंतजार करना वो मुनासिब होगा और चुक्छा अभी चल रहा है वो अभी जो इंतजार करना मुनासिब होगा साँजा इस तरीके के होते हैं और क्या यह पॉसिबल है कि इस तरीके से वहां पे सुबसाइड बॉम्बस घुज जाएं कोई यह ओर मिली भीगव जो आशंगा जी ऐसा मुम्किन तो नहीं है क्योंकि जिस तरह की जो security होती है और प्याप की बेशी है अर्मी की basis major Y is a area एंग बॉह जो हमें। बहुत जो डिवारे हैं। समझा कुछ रिपोर्ट्स आ रही है कि कुछ दिवारों पर जो बेरियर्स लगे वे से दिवारों के उपर जो खारदार तारें लगी वी थी उनको तोड़ के यह जो टेररिस्ट हैं जो अंदर घुसे हैं कुछ रिपोर्ट्स अनवेरिफाइड हैं लेकिन यह बताया जरूर जा रहा है कि वहां से यह टर्इयर इस्ट यह हैं वो उन्दर खुशे हैं तो तो यह बहुत बड़ा स्वालिया निशान है कि यह तैरिस्ट उसे कहते हैं तुम दर्शकों को साथ साथ अगाह करते हैं पिल्कुल और साइद जो हमले के बाद से जानकारी आ रही थी कि बहुत बड़ा नुकसान भी पहुचा है मियाँ वाली एर बेस को तो क्या कुछ जानकारी मिल रही है कि क्योंकि एर क्राफ्ट डैमेज हुए है कि कुछ इस तरीकी की जानकारी हम अपने दर्शकों के साथ लगातार साज्वा कर रहे हैं कोई आपके पास ऐसी जानकारी की कितना ये नुकसान हुआ है इस तरीके की अभी आपके पास भी मिल रही है कुछ पुकता हो पा रहा है देखें जी अन्वेरिफेर्ड है हो सकता है कि ऐसा हुआ हूँ लेकिन अन्वेरिफेर्ड मैं बार बार ये कह रहा हूँ क्योंकि अभी जो कुछ भी कहना जो है ना किसी भी आपास पे जो पूरा उतनना वो जारा मुश्किल होगा अमारे लिए और जाहर है कुछ ना कुछ तो उन्होंने किया होगा कोई आसी टेखनेग उन्होंने अपनाई होगी जिसके जरिये से इतने ज्यादा सेक्योर्टी के इंदर ग tag Beweg Cynthia ओर उन्हें यह सारह प्लैन किया है तो जाहर है और बी प्लैंक आगे जाना η ठेलाई को और अbnुजिवल स deal है न तरफ से क्वाधा है अनगी स्केसाइटमेंट करूं है और जीहाग के बारे में नेकर पकर लिए है nut बीजिलिए आज़ को पाकिस्तार में पहने भी जो है वो इस तरह के टेर्रिस डाटेक्स कर चुकिए लेकिन अगर लिए अगर हम देखें तो तहरीख जिहाद पाकिस्तारों वो ठीटिप के जो हमलें वो पाकिस्तार में वो बहुत ज़्यादा हैं. तो तीटीपी के बात किया है तो ब्दाब रहका थीजी आ से करेंड़ थिया थिरीक जया आ कम हमलों की वज़ा से तो ये बहुत जो है इंपोर्टै। था क्या फ mise आ को उन्होंने प्लैन करें शिया। तो उस हवाले से इतने अटेक्स उन्होंने आपकसा निस हवाले से बीने अटेक्स कि उते हैं तो खत्राय अपकीस्तान को जीज़़े जादे जादा जांकारी आएगी वह थे पर में आपने दर्शकों के साथ साजा करेंगे